हाय फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है भारत के प्रमुख नदी बाँध। इसके बाद से हम अगले टॉपिक में देखेंगे भारत की बहुउद्देशीय परियोजनाएँ। ये दोनों टॉपिक एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, लेकिन ये दोनों अलग अलग हैं। इसमें हम पहले देखते हैं आ, आज जो हमारा टॉपिक है इसमें है कि भारत के प्रमुख नदी बाँध। तो चलिए दोस्तों, आज हम इसमें कुछ प्रश्नों को देखेंगे। ये सारे प्रश्न लूसेंट ऑब्जेक्टिव जो बुक है उससे लिए गए हैं, लेकिन उससे अधिक इसमें प्रश्न हैं। हमने इसमें अलग से भी प्रश्नों को ऐड किया है, क्योंकि लूसेंट ऑब्जेक्टिव में कुछ चुनिंदा प्रश्न लिए गए थे, लेकिन हमने उसमें और भी प्रश्नों को ऐड कर दिया जो उसमें नहीं दिए गए थे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें है भारत का सबसे ऊंचा नदी बाँध कौन सा है? फ्रेंड्स, भारत का सबसे ऊंचा नदी बाँध टिहरी बाँध है। अगला प्रश्न है, टिहरी बाँध किस नदी पर बनाया गया है? दोस्तों, टिहरी बाँध जो है यह भागीरथी नदी पर बनाया गया है। भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर टिहरी बाँध बनाया गया है। अगला तीसरा प्रश्न है, टिहरी बाँध भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, टिहरी बाँध भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। उत्तराखंड राज्य 2000 ईस्वी में उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। अगला प्रश्न है, टिहरी बाँध की ऊंचाई कितनी है? दोस्तों, ये भारत का सबसे ऊंचा बाँध है, तो निश्चित रूप से इसकी ऊंचाई पूछी जाएगी, तो इसलिए हमने इस प्रश्न को लिया है। टिहरी बाँध की ऊंचाई कितनी है? टिहरी बाँध की ऊंचाई 260.5 मीटर ऊंची है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे लंबा बाँध कौन सा है? दोस्तों, भारत में सबसे लंबा बाँध हीराकुंड बाँध है। हीराकुंड बाँध भारत का सबसे लंबा बाँध है और यह विश्व के सबसे लंबे बांधों में से भी एक है। अगला प्रश्न है, हीराकुंड बाँध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, हीराकुंड बाँध भारत के ओडिशा राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, हीराकुंड बाँध किस नदी पर बनाया गया है? फ्रेंड्स, हीराकुंड बाँध महानदी पर बनाया गया है। अगला प्रश्न है, महानदी पर बनाया गया हीराकुंड बाँध की लंबाई कितनी है? दोस्तों, महानदी पर बना है ये, लेकिन इसकी कुल लंबाई है 26 किलोमीटर और यह भारत का सबसे लंबा बांध है। अगला प्रश्न है, गांधी मीनार और नेहरू मीनार किस बांध के किनारे स्थित मीनारों के नाम हैं? फ्रेंड्स, ये हीराकुंड बांध के किनारे स्थित है और इनका नाम है गांधी मीनार। ये मीनार हीराकुंड बांध के दोनों तरफ स्थित है। अगला प्रश्न है, टिहरी बांध निम्नलिखित में से किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? दोस्तों, टिहरी बांध भागीरथी नदी और भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है। टिहरी बांध परियोजना की कल्पना कब की गई थी और यह कब बनकर तैयार हुआ? दोस्तों, इसकी कल्पना उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी, लेकिन यह बन करके दो हज़ार सात में तैयार हुआ। अगला प्रश्न है, सलाल बांध परियोजना किस नदी पर बनाया गया है? फ्रेंड्स, सलाल बांध नदी परियोजना यह चिनाब नदी पर बनाया गया है और यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला प्रश्न है, सलाल बांध किस राज्य में निर्मित है? दोस्तों, यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला प्रश्न है, rani lakshmi bai bandh किस नदी पर स्थित है? फ्रेंड्स, rani lakshmi bai bandh भारत की बेतवा नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, rani lakshmi bai bandh किस राज्य में अवस्थित है? राज्य के बारे में भी प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए हमने सभी राज्यों को लिया है। यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है, मेट्टूर बांध कहाँ अवस्थित है? दोस्तों, मेट्टूर बांध तमिलनाडु में अवस्थित है। मेट्टूर बांध किस नदी पर बनाया गया है? दोस्तों, मेट्टूर बांध कावेरी नदी पर बनाया गया है। कावेरी नदी जो दक्षिण भारत है, वहाँ पे सारी नदियाँ मौसमी नदियाँ हैं, लेकिन कावेरी नदी ऐसी नदी है जिसमें सालों भर इसमें पानी रहता है। अगला प्रश्न है, कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, कोयना बांध महाराष्ट्र में स्थित है। कोयना बांध किस नदी पर बनाया गया है? अगला प्रश्न है, कोयना बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो दोस्तों, कोयना बांध कोयना नदी पर ही बनाया गया है। ये कितना आसान है इसे याद करना। अगला प्रश्न है, अलमाइटी बांध किस नदी पर बनाया गया है? दोस्तों, अलमाइटी बांध कृष्णा नदी पर बनाया गया है। अलमाइटी को हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, अलमाइटी एक इंग्लिश वर्ड है। अलमाइटी, अलमाइटी का अर्थ होता है सर्वशक्तिशाली, और कृष्णा नदी कृष्ण से याद कर सकते हैं, सर्वशक्तिशाली थे कृष्ण, इसलिए हम इसे ट्रिक से याद कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, अलमाटी बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों, अलमाटी बांध जो है यह कर्नाटक में स्थित है। अगला प्रश्न है, थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? दोस्तों, थीन बांध रावी नदी पर बनाया गया है।
अगला तेईस नंबर प्रश्न है, किस बांध को रणजीत सागर बांध के नाम से जाना जाता है? दोस्तों जो थीन बांध है, थीन बांध को ही रणजीत सागर बांध के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, थीन बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों इससे तो हमें पता चल ही जा रहा है कि रणजीत सागर बांध एक सिख राजा थे, तो इससे हम लोग थोड़ा बहुत अनुमान लगा सकते हैं कि ये पंजाब के हिस्से में होगा। तो थीन बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों यह पंजाब में स्थित है। अगला प्रश्न है, गांधी सागर, जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? दोस्तों यह चंबल नदी पर निर्मित है। प्रसिद्ध चुलीय जलप्रपात चंबल नदी पर कोटा में स्थित है। अगला प्रश्न है, मैथान बांध, बाल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? दोस्तों ये तीनों बांध, मैथान बांध, बाल पहाड़ी और तिलैया बांध, ये तीनों बराकर नदी पर बनाए गए हैं। अगला प्रश्न है सत्ताईस नंबर, पोंग बांध किस नदी पर स्थित है? दोस्तों जो पोंग बांध है यह ब्यास नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? दोस्तों जो सरदार जी थे, सरदार पटेल, ये सरदार पटेल के नाम पर ही रखा गया है। तो सरदार पटेल गुजरात के थे और गुजरात का लाइफलाइन नर्मदा नदी को कहा जाता है, तो इसे हम जोड़ सकते हैं कि सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर स्थित है। नर्मदा नदी के किनारे ही सरदार की बहुत बड़ी मूर्ति लगी हुई है, सरदार पटेल की, जिसका नाम है स्टैचू ऑफ यूनिटी। यह विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति है। अगला प्रश्न है, फरक्का बांध किस नदी पर स्थित है? दोस्तों फरक्का बांध गंगा नदी पर स्थित है। फरक्का बांध, अब अगले प्रश्न में पूछा जा रहा है कि फरक्का बांध किस राज्य में स्थित है? निम्नलिखित में से कौन सा बांध बांध पश्चिम बंगाल में स्थित है? तो दोस्तों जो फरक्का बांध है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। फरक्का बांध यहाँ से बिजली का भी उत्पादन किया जाता है एनटीपीसी के द्वारा। अगला प्रश्न है, नागार्जुन बांध किस नदी पर बनाया गया है? दोस्तों नागार्जुन बांध जो है यह कृष्णा नदी पर बनाया गया है। नागार्जुन, अर्जुन से हम लोग याद कर सकते हैं और कृष्ण, नागार्जुन बांध कृष्णा नदी पर बनाया गया है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस बांध को स्वामी राम तीर्थ सागर बांध भी कहा जाता है? दोस्तों टिहरी बांध को स्वामी राम तीर्थ सागर बांध भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, तुंगभद्रा बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों तुंगभद्रा बांध यह कर्नाटक में स्थित है। तुंगभद्रा नदी पर तुंगभद्रा बांध स्थित है। लोअर भवानी बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों जो लोअर भवानी बांध है यह तमिलनाडु में स्थित है।
अगला प्रश्न है, इडुक्की बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों इडुक्की यह पेरियार नदी पर बनाया गया है और यह केरल में स्थित है। अगला 36 नंबर प्रश्न है, नागार्जुन सागर बांध किस राज्य में स्थित है? दोस्तों नागार्जुन सागर जो बांध है यह कृष्णा नदी पर है और यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। आपके लिए एक प्रश्न है दोस्तों, सलाल बांध किस राज्य में स्थित है? और आपके ऑप्शन दिए गए हैं जम्मू कश्मीर, हरियाणा, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। आज हमने इन प्रश्नों को बहुत जल्दी जल्दी देखा क्योंकि हमारे एग्जाम्स बहुत ही नज़दीक हैं और हमें इन सारे टॉपिकों को समाप्त करना है, हमें अपने कोर्स को कंप्लीट करना है। तो दोस्तों अगर आपको इन प्रश्न इन प्रश्नों के आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में इन प्रश्नों के आंसर कर सकते हैं। Thanks for watching. मिलते हैं अगली video में।